आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं धारणा सचदेव। सबसे पहले इस बुलेटिन के मुख्य समाचार। प्रदेश में विधानसभा चुनाव के लिए कल सुबह सात बजे शुरू होगा मतदान। निर्वाचन आयोग की तैयारियाँ पूरी। सभी मतदान केंद्रों पर पहुँची पोलिंग पार्टियाँ, तकनीक के माध्यम से मतदान केंद्रों की होगी निगरानी। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी ने मतदाताओं से लोकतंत्र के महापर्व में अपनी सहभागिता निभाने का किया आह्वान। और आईसीसी क्रिकेट विश्व कप के दूसरे सेमीफाइनल में दक्षिण अफ्रीका ने ऑस्ट्रेलिया को दिया 213 रनों का लक्ष्य। अब समाचार विस्तार से। प्रदेश में कल होने वाले मतदान की तैयारियाँ पूरी हो गई हैं। कल सुबह सात बजे से शाम छह बजे तक वोट डाले जाएँगे। हालाँकि बालाघाट ज़िले की बहेयर, लांजी और परसवाड़ा विधानसभा सीटों पर तीन बजे तक मतदान होगा। इसके अलावा मंडला के चालीस और डिंडौरी के पचपन मतदान केंद्रों पर भी तीन बजे तक मतदान होगा। मुख्य चुनाव पदाधिकारी अनुपम राजन ने बताया कि सबसे पहले सुबह साढ़े पांच बजे मॉक पोल होगा। इस दौरान राजनीतिक दलों के प्रतिनिधियों के सामने वोट डालकर ईवीएम की पारदर्शिता प्रदर्शित की जाएगी। इसके बाद सात बजे से वास्तविक मतदान शुरू होगा। गौरतलब है कि प्रदेश में पांच करोड़ उनसठ लाख तिरासी हजार से ज्यादा मतदाता हैं। इनमें से पुरुषों की संख्या करीब दो करोड़ सतासी लाख और महिलाओं की संख्या दो करोड़ इकहत्तर लाख है। इसके अलावा थर्ड जेंडर के भी एक हजार दो सौ बानवे मतदाता हैं। चुनाव आयोग ने कुल चौंसठ हजार छह सौ छब्बीस मतदान केंद्र बनाए हैं। इनमें से सत्रह हजार बत्तीस केंद्र संवेदनशील हैं। यहाँ सुरक्षा के खास इंतजाम किए गए हैं। मतदान के लिए तिहत्तर हजार छह सौ बाईस बैलेट यूनिट और चौंसठ हजार छह सौ छब्बीस कंट्रोल यूनिट और वीवीपैट का इस्तेमाल किया जाएगा। उम्मीदवारों की ज्यादा संख्या के कारण उनतीस सीटों पर दो और एक सीट पर तीन बैलेट यूनिट लगाई जा रही हैं। प्रदेश में पहली बार युवाओं को भी मतदान केंद्र संभालने की ज़िम्मेदारी दी गई है। चुनाव आयोग ने तीन सौ इकहत्तर मतदान केंद्र ऐसे बनाए हैं जहाँ चुनाव कराने की ज़िम्मेदारी तीस साल से कम आयु के अधिकारियों और कर्मचारियों के पास रहेगी। इसके अलावा पांच हजार एक सौ साठ पिंक बूथ बनाए गए हैं। इन मतदान केंद्रों की ज़िम्मेदारी पूरी तरह से महिला मतदान कर्मी संभालेंगी। दिव्यांगों के सशक्तिकरण को ध्यान में रखते हुए उन्हें भी एक सौ तिरासी मतदान केंद्रों की ज़िम्मेदारी दी गई है। इसके अलावा तीन हजार आदर्श मतदान केंद्र और साठ ग्रीन मतदान केंद्र भी हैं। प्रदेश में पहली बार ग्रीन मतदान केंद्र बनाए गए हैं। ये केंद्र जबलपुर और बालाघाट जिलों में हैं। इसकी विशेषता यह है कि इन मतदान केंद्रों में प्लास्टिक या पर्यावरण को नुकसान पहुँचाने वाले किसी भी सामान का इस्तेमाल नहीं किया गया है। निर्वाचन आयोग ने सभी मतदाताओं को क्यूआर कोड वाली मतदाता सूचना पर्ची वितरित की है। क्यूआर कोड वाली मतदाता सूचना पर्ची से मतदाता अपने मतदान केंद्र का क्रमांक, पता, निर्वाचक नामावली में क्रमांक, राज्य और जिले का हेल्पलाइन नंबर जैसी अन्य महत्वपूर्ण जानकारियाँ प्राप्त कर सकेंगे। यदि किसी मतदाता के पास मतदाता सूची पर्ची नहीं है और उसका नाम मतदाता सूची में है तो मतदान के लिए फोटोयुक्त वोट आईडी कार्ड के अलावा बारह वैकल्पिक फोटोयुक्त दस्तावेजों Aadhaar card, MNREGA job card, driving licence, PAN card, भारतीय पासपोर्ट, फोटो सहित पेंशन दस्तावेज आदि शामिल हैं।
प्रदेश में कल होने जा रहे मतदान में तकनीकी का भी काफी इस्तेमाल किया जा रहा है। इसमें वाहनों में जीपीएस सिस्टम से लेकर मतदान केंद्रों की वेबकास्टिंग भी शामिल है। इस बार बयालीस हजार मतदान केंद्रों पर वेबकास्टिंग की सुविधा उपलब्ध कराई गई है। इसका मतलब यह है कि करीब सत्तर फीसदी मतदान केंद्रों पर चुनाव आयोग की सीधी नजर रहेगी। पहली बार मतदान केंद्रों के बाहर भी कैमरे लगाए गए हैं। इसका उद्देश्य संवेदनशील मतदान केंद्रों को सुरक्षा एजेंसियों की नजर में रखना है। मतदान दलों की आवाजाही में पारदर्शिता सुनिश्चित करने के लिए तेईस हजार पांच सौ दस वाहनों में जीपीएस सिस्टम लगाया गया है। इससे वाहनों के आने जाने की पूरी जानकारी आयोग के पास रहेगी। संवेदनशील मतदान केंद्रों सहित सुरक्षा के लिए केंद्रीय बलों की 700 कंपनियों के साथ साथ प्रदेश के दो लाख पुलिसकर्मियों को तैनात किया गया है। हमारे खास कार्यक्रम जनता की आवाज आकाशवाणी के साथ में हम आम लोगों द्वारा मतदान के लिए की जा रही अपील को शामिल कर रहे हैं ताकि अन्य श्रोता भी मतदान के लिए प्रेरित हों। हाँ, आप भी मतदान अवश्य करिए। आइए आज सुनते हैं इंदौर जिले के अशोक सोनी मिश्रा और छतरपुर के डॉक्टर अवध किशोर जड़िया का यह संदेश।
लोकतंत्र का है यह पर्व, मतदान करो और करो अपने पर गर्व। मजबूत लोकतंत्र के लिए मत अवश्य करें।
मेरे मध्य प्रदेश के समस्त आदरणीय मतदाताओं, आपसे अपील करता हूँ कि समुन्नत लोकतंत्र के निर्माण में योगदान का राष्ट्रीय पर्व मतदान पर्व उपस्थित है। आइए हम सभी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें और सभी जनों को प्रेरित करें, अपने मूल्यवान मताधिकार का प्रयोग करें, भव्य भारत के निर्माण में सहयोग करें।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR news Bhopal page पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot com पर या AIR news app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
समाचारों में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी अनुपम राजन ने सभी मतदाताओं से लोकतंत्र के महापर्व में अपनी सहभागिता निभाते हुए अपना मतदान करने का आह्वान किया है।
मैं आपके माध्यम से सभी मतदाताओं से, खास करके अपने युवा साथियों से, सभी से यही अपील करूँगा, हम सभी लोग उनके नाम मतदाता सूची में हैं, वो उस दिन मतदान जरूर करें। ये भी स्पष्ट करना चाहूँगा कि मतदान करने के लिए वोटर आईडी कार्ड अगर नहीं है तो ऐसा नहीं है कि आप वोट नहीं डाल सकते। वोटर आईडी कार्ड के अलावा 12 अन्य दस्तावेज हैं जो हम लोग समय समय पर बताते रहते हैं, जैसे आपका आधार कार्ड है, आपका पैन कार्ड है, ड्राइविंग लाइसेंस है, पासपोर्ट है, कोई अन्य तरह का पहचान पत्र। बेसिक जरूरत होती है फोटो जिस पे लगा है और वो फोटो किसी अच्छे अधिकारी के द्वारा प्रमाणित है शासकीय, तो उसके आधार पर भी आप वोट डाल सकते हैं। तो मैं अनुरोध करूँगा सभी साथियों से, हम सभी मतदाता भाइयों से, बहनों से कि आप वोट जरूर दीजिए, ये एक बहुत बड़ा अधिकार है।
बुजुर्गों को कतार में न खड़ा होना पड़े, इसके लिए उन्हें पहले मतदान करने की सुविधा दी जाएगी। सभी मतदान केंद्रों पर छाया, पीने का पानी और शौचालय की समुचित व्यवस्थाएँ की गई हैं।
प्रदेश में आम लोगों के लिए भले ही कल मतदान होगा, लेकिन अब तक करीब साढ़े तीन लाख से ज्यादा वोट डाले जा चुके हैं। इनमें सर्विस वोटर की संख्या दो लाख बयासी हजार से ज्यादा है। चुनाव आयोग ने इस बार अस्सी साल से ज्यादा के बुजुर्गों और चालीस फीसदी से ज्यादा दिव्यांगता वाले लोगों को घर से वोट डालने की सुविधा प्रदान की थी। इसके लिए छियासठ हजार एक सौ छियासी लोगों ने आवेदन दिए थे। अब तक पिचानवे फीसदी से ज्यादा लोग मतदान कर चुके हैं। चुनाव आयोग की कड़ाई और बेहतर प्रबंधन के कारण इस बार रिकॉर्ड मात्रा में नकदी और अन्य सामग्री बरामद की गई है। अब तक उपलब्ध जानकारी के मुताबिक आयोग की विभिन्न टीमों ने 335 करोड़ रुपए की सामग्री जब्त की है। इनमें उनचालीस करोड़ रुपए नकद, तिरसठ करोड़ रुपए का सोना चांदी, बानवे करोड़ रुपए के मादक पदार्थ और 122 करोड़ रुपए की अन्य सामग्री शामिल है। प्रदेश में मतदान के अधिकार को सुनिश्चित करने के लिए डाक विभाग द्वारा छिहत्तर लाख पचास हजार मतदाताओं को मतदाता परिचय पत्र का वितरण किया गया है। पिछले दो दिनों में ही लगभग बत्तीस हजार सात सौ सोलह कार्ड वितरित किए गए हैं। केवल भोपाल जिले में ही अप्रैल से नवंबर माह तक कुल दो लाख छियासी हजार से ज्यादा मतदाता परिचय पत्रों का वितरण किया गया है। बात खेल की। क्रिकेट विश्व कप में आज कोलकाता में दूसरे सेमीफाइनल में दक्षिण अफ्रीका का मुकाबला ऑस्ट्रेलिया से जारी है। दक्षिण अफ्रीका ने पहले खेलते हुए डेविड मिलर के शतक के सहारे 212 रन बनाए। ऑस्ट्रेलिया ने अब तक सातवें ओवर में एक विकेट के नुकसान पर 60 रन बना लिए हैं। अंत में बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रदेश में विधानसभा चुनाव के लिए कल सुबह सात बजे शुरू होगा मतदान। निर्वाचन आयोग की तैयारियां पूरी। सभी मतदान केंद्रों पर पहुंची पोलिंग पार्टियां। तकनीक के माध्यम से मतदान केंद्रों की होगी निगरानी। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी ने मतदाताओं से लोकतंत्र के महापर्व में अपनी सहभागिता निभाने का किया आह्वान। और आईसीसी क्रिकेट विश्व कप के दूसरे सेमीफाइनल में दक्षिण अफ्रीका ने ऑस्ट्रेलिया को दिया 213 रनों का लक्ष्य। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। दीजिए इजाजत। नमस्कार।